दोस्तों, chhoti Bahu एपिसोड थ्री, इसके पहले के दो episode 1 और टू की story का review मैं कर चुका हूं। अगर आपने अभी तक उसे नहीं देखा है तो जा कर के देख लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर मैं वीडियो के एंड में लगा दूंगा। तो एपिसोड थ्री की शुरुआत होती है और हम देखते हैं कि पिंकी को उसकी सासू माँ समझाती हैं कि बहू कपड़े थोड़ा ढंग के पहना करो। कुल मिलाकर वो अपनी छोटी बहू को मर्यादा और संस्कार का पाठ सिखाती हैं कि ऐसा वो ना करे। दोस्तों, अब आगे क्या होगा ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाली है। और हाँ, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेना। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक भी जरूर कर देना। इसके बाद हम देखते हैं कि अखिल के बाबूजी घर के बरामदे में बैठकर अपनी छोटी बहू पिंकी के बारे में सोच रहे हैं, क्योंकि episode 2 के एंड में पिंकी ने जिस तरह से बाबूजी से प्रणाम किया था उससे तो बाबूजी का दिमाग बौखलाया हुआ है। तभी वहां अखिल की मां आ जाती है और उनसे कहती हैं कि देखिए जी, घर की मर्यादा टूट रही है और आप कुछ बोल नहीं रहे हैं। तो वो कहते हैं कि क्या हुआ भाग्यवान, बहुत गर्म हो रही हो। तो वो कहती हैं कि आपने देखा नहीं क्या छोटी बहू को, आज किस तरीके से कपड़े पहनी हुई थी। तो वो कहते हैं कि अरे तो समझा दीजिए, मान जाएगी। माँ जी कहती हैं कि हमारी नहीं सुन रही है। तो बाबूजी कहते हैं कि भाग्यवान बच्ची है, वो समझ जाएगी, आप थोड़ा मौका तो दीजिए। माँ जी कहती हैं कि नहीं, ये सब इस घर के संस्कार और मर्यादा के खिलाफ हैं। तभी अखिल काम पर जा रहा होता है। माँ जी कहती हैं कि अखिल बेटा, तुम अपनी पत्नी को समझाओ कि वो नंदिनी की तरह रहे, ढकी हुई और संस्कारों से बंधी हुई। अखिल कहता है कि अभी तो ऑफिस जा रहा हूँ, आकर बात करता हूँ। अब शाम को जब अखिल ऑफिस से घर आता है तो पिंकी मूड में होती है। अखिल कहता है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। पिंकी कहती है कि बोलिए ना, क्या बात करनी है। अखिल कहता है कि माँ कह रही थी कि तुम इस तरह के कपड़े मत पहना करो। पिंकी कहती है कि क्यों, आपको अच्छा नहीं लगता क्या? अखिल कहता है कि अरे हमें तो बहुत अच्छा लगता है। तो पिंकी कहती है कि तो फिर ये सब मैं आपके लिए ही तो करती हूँ, बाकी सब क्या कहते हैं इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। अखिल कहता है कि पर पिंकी, पिंकी कहती है कि बस करिए ना, आज रात हमारी सुहागरात है, बात करके टाइम वेस्ट मत करिए। के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को एक जोरदार सीन देखने को मिलेगा और ये सीन काफी धमाकेदार है, पूरे बारह से तेरह मिनट का है। कार्यक्रम खत्म करके पिंकी कमरे से बाहर आती है तो उसे अखिल के भैया की आवाज सुनाई पड़ती है जो अपनी पत्नी को चिल्ला रहा होता है। तो पिंकी जाकर देखती है कि यहाँ तो नंदिनी और उसके पति का पलंग तोड़ कार्यक्रम शुरू होता है, लेकिन कार्यक्रम में अखिल के भैया को कोई मजा नहीं आता क्योंकि नंदिनी कुछ रिस्पांस ही नहीं करती, एक बेजान पुतले की तरह पड़ी रहती है, जिससे नंदिनी का पति बहुत गुस्सा हो जाता है क्योंकि यही हाल हमेशा का रहता है। अब अगली सुबह पिंकी लौकी छील रही होती है और वहीं थोड़ी दूर पर बैठे बाबूजी उसे देखे जा रहे थे। तभी वहां उसकी सासू माँ आ जाती हैं और उसे किचन में भेज देती हैं। अब अखिल की माँ अखिल के पास आती है जो कि ब्रश कर रहा होता है और कहती हैं कि अखिल, तूने पिंकी से बात नहीं की। तभी वहां बड़ी बहू आ जाती है और कहती है कि माँ जी, हम बात करते हैं छोटी बहू से।
अब इसके बाद नंदिनी पिंकी से कहती है कि पिंकी, तुम्हारा ये पहनावा घर वालों को अच्छा नहीं लग रहा है, तुम थोड़ा मेरी जैसी बन जाओ क्योंकि माँ बाबूजी को अच्छा नहीं लग रहा है। पिंकी कहती है कि क्यों भाभी, इन कपड़ों में क्या हुआ है? नंदिनी कहती है कि पिंकी, इस घर में मर्यादा है, संस्कार है, घर की बहू पर्दा करे तो ही अच्छा है, घर में और भी मर्द हैं, वो भी देखते हैं तुमको। पिंकी कहती है तो देखने दीजिए ना भाभी, अब जिसकी जैसी नीयत होगी वो वैसा ही देखेगा, कहीं आपको अपने पति की चिंता तो नहीं हो रही है भाभी? अब भाभी जी को गुस्सा आ जाता है और कहती हैं कि फालतू की बकवास मत करो पिंकी, जितना बोल रही हूँ उतना सुनो, वरना तुम्हारे माता पिता से शिकायत करेंगे कि हम जैसी बहू चाहते थे तुम वैसी नहीं हो। अब पिंकी नंदिनी के दुखती रग पर हाथ रख देती है कि अच्छा तो जेठ जी को भी नहीं लगता जब आप रात में उनके साथ ठीक से नहीं कर पाती। कल रात मुझे सब पता चल गया, वो कितना कुछ करना चाह रहे थे पर आप उन्हें संभाल नहीं पाए भाभी, क्योंकि आपको तो कुछ आता ही नहीं, बेचारे जेठ जी। पर फिक्र मत करो भाभी, मैं आपको सब कुछ सिखा दूंगी। नंदिनी कहती है कि हमको जितना आता है वो काफी है, तुम हमसे ज्यादा खुद पर ध्यान दो और ढंग के कपड़े पहना करो, वरना अच्छा नहीं होगा। अब शाम को हम देखते हैं कि अखिल का बड़ा भाई बैठा होता है और वहीं पर पिंकी झाड़ू लगा रही होती है, जिससे उसके दोनों इंडिकेटर साफ-साफ दिख रहे होते हैं और अखिल का भाई उसे देखे जा रहा था। तभी उसकी पत्नी नंदिनी चाय लेकर आती है और वो अपने पति को ऐसा करते हुए देख लेती है। और फिलहाल तो दोस्तों एपिसोड 3 यहीं पर खत्म हो जाता है। तो अब एपिसोड 4 की शुरुआत होती है और हम देखते हैं कि अखिल का बड़ा भाई ब्रश करते हुए जा रहा होता है और उधर से पिंकी नहाकर टावल में ही बाहर आ रही थी और दोनों टकरा जाते हैं और ये सब नंदिनी देख रही होती है। अब इसके बाद पिंकी किचन में सब्जी काट रही होती है, तभी वहां अखिल का बड़ा भाई आ जाता है। तो पिंकी जानबूझकर गिरने का नाटक करती है तो वो उसे संभाल लेते हैं, लेकिन यहाँ भी पीछे से नंदिनी आ जाती है और ये सब देख लेती है। अपनी पत्नी को देखकर वो तुरंत वहां से चला जाता है। अब पिंकी नंदिनी से कहती है कि देखा जेठ जी कैसे मेरी अदाओं पर लट्टू हो रहे थे, अब इतनी बोरिंग पत्नी होगी तो किसका मन लगेगा। देखो मेरी बात मान लो, अपनी अदाओं से जेठ जी को रिझाना सीख लो। अब दोस्तों कहीं ना कहीं नंदिनी के दिमाग में भी कुछ ना कुछ चल रहा होता है। अब शाम को पिंकी अपने कमरे में होती है तो वहां पर नंदिनी आती है। पिंकी कहती है कि भाभी आज जो मैं आपको सिखाने वाली हूँ उसे सीखने के बाद आपकी जिंदगी ही बन जाएगी। और अब यहाँ पिंकी उसे अपने स्टाइल में वो सब कुछ करना सिखाती है। कुल मिलाकर यहाँ पर थोड़ा बहुत आप लोगों को लेस्बियन वाला सीन देखने को मिल जाएगा। और पिंकी कहती है कि आज के लिए बस इतना ही। अब इसके बाद नंदिनी अपने कमरे में जाती है तो वो देखती है कि उसका पति सो रहा होता है तो वो वहां से चली जाती है। अब अगली सुबह पिंकी नंदिनी से कहती है कि कल रात जो सिखाया था वो काम आया, तो नंदिनी कुछ नहीं बोलती। तो पिंकी कहती है कि पहले तो आप अपना लुक बदलिए, मेरी तरह कपड़े पहनिए। नंदिनी कहती है कि नहीं नहीं, सब क्या कहेंगे। पिंकी कहती है कि भाभी सबकी चिंता करती रहोगी तो पति हाथ से निकल जाएगा। अब यहाँ पिंकी नंदिनी को फिर से गुरु मंत्र देना चालू कर देती है और कहती है कि अब जाओ इसी जोश के साथ अपने पति के पास। उसका पति अपने कमरे में बैठा हुआ हिसाब कर रहा होता है। नंदिनी पूरे मूड में होती है, लेकिन फिर वो कमरे में जाकर पति को देखकर वापस चली आती है।
पिंकी उससे पूछती है कि कुछ हुआ, लेकिन वो बिना बोले वहां से चली जाती है। पिंकी कहती है कि अब तो वो करना होगा जो शायद आपने कभी सोचा ना हो। अब हम देखते हैं कि पिंकी और नंदिनी एक कमरे में होती हैं। पिंकी कहती है कि भाभी, अब आपकी शर्म खत्म करने के लिए वो करना होगा जो शायद आपके लिए मुश्किल हो, लेकिन अब आपको ये सब सिखाने का सिर्फ यही एक तरीका है। और वो अपने पति अखिल को वहां पर बुलाती है। नंदिनी कहती है कि इसका क्या मतलब, तो पिंकी कहती है कि अब जो मैं आपको सिखाऊंगी वो आप अखिल के साथ करेंगी, लेकिन नंदिनी मना कर देती है। तो पिंकी कहती है कि सोच लीजिए भाभी, आपका पति आपके हाथ से निकल जाएगा और फिर आप रोती रह जाओगी। अब इसके बाद पिंकी नंदिनी के शर्म का पर्दा हटा देती है और अपने पति अखिल से कहती है कि अखिल जी आप करिए, लेकिन दोस्तों यहाँ पर कोई आगे नहीं बढ़ता। पिंकी कहती है कि भाभी अगर आपके शर्म का पर्दा हट जाता तो अच्छा होता, और वो दोनों वैसे ही खड़े रहते हैं, कोई भी आगे शुरू नहीं करता, जिसे देखकर पिंकी कहती है कि अब मुझे ही कुछ करना पड़ेगा। और फिलहाल तो दोस्तों एपिसोड 4 भी यहीं पर खत्म हो जाता है। तो दोस्तों अब एपिसोड 5 की story काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। ये देखना काफी दिलचस्प होगा कि पिंकी आगे अब क्या करती है और नंदिनी इस काम के लिए तैयार होती है या नहीं, ये देखने में काफी मजा आने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेना और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video. Take care, bye bye.